Bollywood actor Sushant Singh Rajput की मौत मामले में ड्रग्स कनेक्शन को लेकर उनकी एक्ट्रेस गर्लफ्रेंड rhea chakraborty, रिया के भाई showik chakraborty व कई अन्य लोग जेल में बंद हैं। ड्रग्स केस में व्हाट्सएप चैट सामने आने के बाद रिया व अन्य सभी लोगों को गिरफ्तार किया गया था। रिया की जमानत अर्जी पर आज बुधवार बॉम्बे हाई कोर्ट में सुनवाई हुई और अदालत ने रिया को सशर्त जमानत दे दी। वहीं उनके भाई शौविक की जमानत याचिका खारिज कर दी गई। रिया के अलावा सुशांत के स्टाफ दीपेश सावंत और सैमुअल मिरांडा को भी जमानत मिल गई है। रिया को एक लाख के मुचलके पर जमानत मिली है। रिहा होने के बाद उन्हें 10 दिनों तक नजदीकी पुलिस स्टेशन पर हाजिरी लगानी होगी। रिया को पासपोर्ट जमा करना होगा और वह अदालत की अनुमति के बगैर विदेश नहीं जा सकेंगी। इससे पहले 29 सितंबर को सभी आरोपियों की जमानत याचिका पर सुनवाई के बाद बॉम्बे हाई कोर्ट के जस्टिस सारंग वी कोतवाल ने अपना फैसला सुरक्षित रख लिया था। 7 अक्टूबर को फैसला सुनाया जाना था। आज फैसला सुनाते हुए कोर्ट ने जेल में बंद rhea chakraborty, दीपेश और सैमुअल को जमानत दे दी। जांच एजेंसी नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो ने रिया के साथ ही सभी की जमानत का विरोध किया। एजेंसी की तरफ से additional solicitor general Anil Singh ने अदालत में कहा था कि रिया न सिर्फ सुशांत सिंह राजपूत के लिए ड्रग्स खरीदती थीं बल्कि वो उसे फाइनेंस भी करती थीं। मतलब वो अवैध ड्रग्स तस्करी सिंडिकेट में शामिल थीं जो समाज के लिए घातक है, क्योंकि कोई भी हत्या या गैर इरादतन हत्या की वारदात एक परिवार को प्रभावित करती है, लेकिन मादक पदार्थों का नशा पूरे समाज को प्रभावित करता है। हालांकि रिया के वकील सतीश मानेशिंदे ने अदालत के सामने इस मामले में कोई भी सबूत न होने का दावा किया और उन्होंने ड्रग्स के लिए वित्तीय पोषण की धारा सत्ताईस ए को लगाए जाने को चुनौती दी। बताते चलें कि सुशांत सिंह राजपूत की संदिग्ध मौत के बाद उनके परिवार की ओर से rhea chakraborty के खिलाफ दर्ज कराए गए केस में प्रवर्तन निदेशालय एड की जांच में रिया के फोन से कुछ ऐसे व्हाट्सएप चैट रिट्रीव हुए थे जो ड्रग्स से जुड़े थे, जिसके बाद इसकी जांच एंटी ड्रग एजेंसी ncb को सौंप दी गई थी। ncb ने मामले में रिया सहित अब तक कुल 20 लोगों को गिरफ्तार किया है। ncb का दावा है कि सभी आरोपी Bollywood ड्रग्स सिंडिकेट का हिस्सा हैं। हालांकि सिर्फ कुछ गिने चुने आरोपियों के पास से ही ड्रग्स की बहुत कम मात्रा में बरामदगी को लेकर एजेंसी भी सवालों के घेरे में है। 20 में से 5 आरोपियों को पहले ही जमानत मिल चुकी है, लेकिन rhea chakraborty की जमानत अर्जी अब तक मजिस्ट्रेट कोर्ट और सत्र न्यायालय से खारिज हो रही थी।